दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे फ़ैन को टी टेन मैच के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा Cricket Stars vs जनरुआ के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर है जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। डाउनलोड करने का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाइए लिंक पर क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार रुपये विन करके अपना पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको करना क्या है, MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक मैंने आपको बता ही दिया, इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सा काम आप कर सकते हो, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर दोस्तों हमारी फैंटेसी टीम की, तो विकेट कीपर में अगर मैं सबसे पहले बात करूँ, रमज़ान का आपके पास ऑप्शन है। नंबर चार पे ही खेलेंगे दोस्तों, प्लस यहाँ से विकेट कीपर है तो कैचेस वगैरह पकड़ के दे देंगे। रिसेंट के बारे में इन्होंने, इनके बारे में बात करूँ, तेईस रन इन्होंने लास्ट मैच में करे थे, उससे पहले इन्होंने थर्टी सिक्स करे, फिर ग्यारह रन करे, तो अच्छा परफॉर्मेंस रहा है ओवरऑल। तो इनको देखे तो फिलहाल इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं लेके जा रहा हूँ। अब दोस्तों एफ अली के बारे में बात करें ना, तो देखिए ये आपको बैटिंग में तो दिए हुए बट इनका बैट विकेट कीपर दिए हुए बट इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है और ये विकेट कीपिंग भी नहीं करते भाई, ये जो है बॉलिंग करवाते हुए आपको नजर आने वाले। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना, लास्ट मैच में इन्होंने दो विकेट निकाले और ओपन में बॉलिंग करवाते, इसलिए मैं लेके जा रहा हूँ क्योंकि ओपन में बॉलिंग करवा रहे इसलिए मैं फिलहाल के लिए रख रहा हूँ। दो मेरे विकेट कीपर रहने वाले। बैटिंग में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, यहाँ से एन हेमन और जेड अली का ऑप्शन है। अब दोनों का बैटिंग ऑर्डर में बहुत नीचे आता है, इसलिए मैं दोनों को स्किप करके चल रहा हूँ। यहाँ से रहमान आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन है, अतीकुर रहमान ओपन करेंगे। रिसेंट में बीस रन इन्होंने करे, सात रन करे, तीन रन करे, बट इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। एम जावेद के बारे में बात करें, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो फिलहाल मैं स्किप करके चल रहा हूँ। ट्राई करना है तो एल सिंह को ट्राई कर सकते हो, बैटिंग ऑर्डर तो नीचे रहता है, बट इनका जो है मेन बॉलिंग ही करवा लेते हैं। लवप्रीत सिंह दोस्तों रिसेंट के तीन मैचेस के बारे में बात करूँ तो दो विकेट इन्होंने निकाला है, तो अगर आप ट्राई करना चाहते हो, ग्रैंडली खेल रहे हो, तो इस बंदे को जरूर ट्राई कर लीजिएगा। वहीं अगर यहाँ से बात करें दोस्तों, वी यादव आपके लिए एक मस्त ऑप्शन होने वाले, विभोर यादव ओपन करेंगे। रिसेंट में थर्टी वन इन्होंने करे, फिर इनके बारे में बात करूँ तेरह रन, छः रन और लास्ट तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग डाली है, विकेट इन्होंने पाँच निकाले, वो पाँच विकेट इन्होंने एक ही मैच में निकाल लिए थे, इस चीज़ को ध्यान रखना, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। वहीं दोस्तों किसी और के बारे में बात करें तो एस सिंह आपको नंबर तीन पे नजर आएंगे, बट इनका रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है। ट्राई करना है तो एफ अहमद को, फैज़ अहमद को करिए, ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। रीसेंट के बारे में इनके बारे में बात करूँ, सात रन इन्होंने करे, उससे पहले एक बीस रन की शानदार और अच्छी पारी खेली थी, जल्दी विकेट दे दी, बट इनका रिकॉर्ड अच्छा है, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। तीन मेरे टोटल बैट्समैन रहने वाले। ऑलराउंडर में बात करें, एच सात का आपके पास ऑप्शन है, हमजा के, हमजा साद इनका पूरा नाम है, नंबर तीन खेलेंगे। रीसेंट के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, आठ रन इन्होंने करे और उससे पहले अगर मैं बात करूँ छः रन, सात रन, दस रन, तो इनका रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं रहा है दोस्तों, इसलिए मैं स्किप करके चल रहा हूँ, बॉलिंग नहीं करवाते। आर सिंह के बारे में बात करें, यह आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन होने वाले। राजमानी संधू आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। इनके बारे में रीसेंट के बारे में बात करूँ, तीन रन करे, तीन रन करे, चौंतीस रन करे, लास्ट तीन मैचेस में छः विकेट निकाले बॉलिंग से, जिसमें से पाँच विकेट इन्होंने एक ही बार में निकाल लिए थे, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। के लाल के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर नीचे रहता है के लाल जो है, और बॉलिंग का इनका थोड़ा सा दिक्कत रहता है, कई बार एक ओवर करवा लेते हैं, बट रिसेंट के तीन मैचेस में इन्होंने दो विकेट निकाले और कुछ रन भी इन्होंने करे, ट्वेंटी नाइन हो गए, फिफ्टीन हो गए, दस हो गए, तो आप इनको रख सकते हो, फिलहाल मैं स्किप करके चल रहा हूँ। डी सिंह के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, इनका क्या रिकॉर्ड है और किस नंबर पे बैटिंग करेंगे, दीपेंद्र शेखावत आपको नंबर छः पे बैटिंग करते हुए नजर आने वाले, प्लस ये बंदा ओपन में बॉलिंग कराएगा, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। रीसेंट के बारे में बात करूँ, पाँच मैचेस में पाँच विकेट निकाल के आ रहा है, सभी में एक एक विकेट, तो एवरेज पॉइंट आपको देता है। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ दोस्तों, एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो जाते हैं। वहीं यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, यहाँ से जे अफजल का आपके पास ऑप्शन है होने को तो, बट इनका रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है, एस अफजल हो गए, बाकी कोई अच्छे नहीं है। यहाँ से दो मेरे ऑलराउंडर रहने वाले।
बॉलिंग में अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ से आपके पास एस सिंह का ऑप्शन है। अब इनके बारे में अगर मैं बात करूं कि कब ये जो है बॉलिंग करवाते हुए आपको नजर आएंगे, शुक्राज सिंह ओपन में डालते इंपॉर्टेंट हो जाते। रिसेंट के बारे में बात करूं, दो विकेट इन्होंने निकाले। उससे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों, जीरो विकेट फिर दो विकेट, तो टोटल तीन मैचेस में चार विकेट निकाले, इंपॉर्टेंट है, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। ए साफ़ी के बारे में बात करें बैटिंग और बॉलिंग के बारे में, देखिए बॉलिंग तो ये जो है आपको मिडिल ऑर्डर और डेथ में आते हैं, लेकिन मेन चीज़ इनकी क्या है, ये आपको नंबर चार बैटिंग करके दे देते हैं, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। रिसेंट में सत्तावन भी करे थे लास्ट पाँच में से एक इनिंग्स के बारे में बात करूँ, और विकेट इन्होंने ज़्यादा नहीं निकाले, पाँच मैचेस में तीन निकाले, बट ऐसे ऑलराउंडर प्लेयर है, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, फिलहाल रख के चल रहा हूँ। वहीं किसी और के बारे में अगर मैं बात करूँ, एच अब्दुल के बारे में दोस्तों, अब्दुल का क्या सिस्टम रहने वाला है, क्या हमें अब्दुल को अपनी टीम में रखना चाहिए? तो आप चाहो तो इनको रख सकते हो, ये आपको ओपन में बॉलिंग करवाएंगे इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। रीसेंट के बारे में अब्दुल के बारे में बात करूँ, लास्ट मैच एक विकेट, उससे पहले दो विकेट, इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर यहाँ से दोस्तों किसी और के बारे में बात करूँ तो ए सिंह का भी आपके पास ऑप्शन है। अमनदीप सिंह एक विकेट टेकर बॉलर है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। मिडिल ऑर्डर में आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। अमनदीप के बारे में, रीसेंट के बारे में बात करूँ, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, ऐसा इनका परफॉर्मेंस रहा है, बाकी कोई खास नहीं है, चार मेरे बॉलर रहने वाले। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में अगर बात आती है दोस्तों, तो आपके पास जो अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं, जो बैटिंग बॉलिंग भी करके देंगे, जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, विवोर यादव है, आर सिंह को कर सकते हो, दो मस्त ऑप्शन होने वाले। रिस्क लेना चाहते हो तो साफ़ी के ऊपर भी ले सकते हो। फिलहाल अगर मैं बात करूँ विवोर यादव को कैप्टन और आर सिंह को वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलने वाली है। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक मैंने आपको बता दिया, इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो, फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से जाइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।